Why zero factorial is one, जबकि एक फैक्टोरियल भी एक होता है, तो 0 factorial एक के बराबर कैसे हुआ? तो चलिए जानते हैं आज इस कॉन्सेप्ट के बारे में। बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है ये। उससे पहले मैं अपने बारे में बता देता हूँ। मेरा नाम Neeraj Khokhar है और मैं इस यूट्यूब चैनल पर एसएससी और एसएससी से रिलेटेड जितने भी एग्जाम्स हैं जिनमें mathematics पूछा जाता है उनके लिए mathematics टीच करता हूं। अगर आप भी मैथ सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें। तो चलिए अपने कॉन्सेप्ट की तरफ चलते हैं। आज हमारा कॉन्सेप्ट है कि why zero factorial is one. तो 0 factorial 1 के बराबर क्यों होता है, जबकि एक फैक्टोरियल भी एक के बराबर होता है, तो 0 factorial एक के बराबर कैसे हुआ? तो देखो, मैं आपको एक जनरल सी बात बताना चाहता हूँ। Mathematics is all about patterns. Mathematics और कुछ नहीं है, mathematics नंबर्स का कुछ एक पैटर्न है। अगर आपने कोई भी नई थ्योरी सुनी होगी, अगर आपने जैसे आप सुनते रहते होगे कि उस मैथमेटिशियन ने ये थ्योरी दी है, इस मैथमेटिशियन ने ये थ्योरी दी है, उस मैथमेटिशियन ने एक नई थ्योरी ईजाद की है, तो उसका मतलब क्या है? उसका मतलब सिर्फ यही है कि उस व्यक्ति ने या उस मैथमेटिशियन ने एक नया पैटर्न, एक नए पैटर्न को डिस्कवर कर लिया है नंबर्स का, या फिर किसी एक नंबर का एक बिहेवियर, एक किसी पर्टिकुलर कंडीशन में उस नंबर को रखे तो वो नंबर किस तरीके से बिहेव करता है, वो उस तरीके से उसने उस पैटर्न का ईजाद कर लिया, पैटर्न को जान लिया है, वही एक नई थ्योरी के रूप में उसने आपके सामने प्रेजेंट कर दी है। ठीक है, तो सेम प्रोसेस सेम यहाँ पर भी वही चीज़ लागू होती है। अब ये देख लेते हैं ये क्या पैटर्न फॉलो करता है और किस वजह से 0 factorial 1 के इक्वल होता है। देखो, पहले हमें पता होना चाहिए फैक्टोरियल क्या होता है। फैक्टोरियल का सीधा सा मतलब है, अगर हमसे कोई पूछ ले कि 5 का फैक्टोरियल हमें बताना है, तो सीधा सा मतलब है 1 से लेकर 5 तक के नंबर जितने भी हुए उनको मल्टीप्लाई करके लिख देंगे, वही 5 फैक्टोरियल का मतलब है। यानी कि जो नंबर हमारा यहाँ पर दिया हुआ होगा 1 से शुरू करेंगे और उस नंबर तक पहुँच जाएंगे मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करते हुए, वही फैक्टोरियल का मतलब होता है। ठीक है, तो अब जान लेते हैं ये किस पैटर्न की फॉलो करने की वजह से 0 factorial 1 के बराबर है। तो देखो, अब हम यहाँ कुछ नंबर लिखते हैं। 1 factorial, 1 factorial का मतलब है 1, 2 factorial, 2 factorial का मतलब है 1 इंटू टू, ठीक है। 3 factorial, 3 factorial का मतलब है 1 into two into three, okay. 4 factorial का मतलब है 1 into two into three into four. ऐसे ही 5 फैक्टोरियल का मतलब है 1 into two into three into four into five. ये हमने 1 से लेकर 5 तक के फैक्टोरियल लिख लिया। अब इनकी वैल्यू लिख लेते हैं। देखो, 1 1, 2 factorial 2, 3 factorial 6, 4 factorial 24 और 5 फैक्टोरियल 120। अब देखो, ये आ गई 1 से 5 फैक्टोरियल तक के नंबर्स की वैल्यू। ठीक है, 1 से 5 तक के फैक्टोरियल की जो वैल्यू है वो ये आ गई। ठीक है, अब यहाँ पर हमें नोटिस क्या करना है, देखिए हमें पैटर्न का पैटर्न को देखना है, पैटर्न क्या फॉलो कर रहा है। देखो, पैटर्न ये फॉलो कर रहा है। देखो अगर वन में टू की मल्टीप्लाई करेंगे, इधर मल्टीप्लाई बाय टू, देखो दो फैक्टोरियल निकालने के लिए हमें दो से मल्टीप्लाई करना पड़ा तो दो आ गया। अब देखो तीन फैक्टोरियल आगे तीन फैक्टोरियल निकालना है तो प्रीवियस नंबर में हमने तीन से मल्टीप्लाई कर दिया। सेम प्रोसेस इधर चार फैक्टोरियल निकालना है तो चार से मल्टीप्लाई, प्रीवियस, प्रीवियस फैक्टोरियल के जो उसका मान आया उसमें, और उसके बाद पाँच से मल्टीप्लाई। इस तरीके से हमारा पैटर्न ये फॉलो किया। अब देखो जैसे ये फॉरवर्ड में कर रहा है पैटर्न फॉलो, वैसे ही ये ऊपर की तरफ यानी उल्टे में भी तो वैसे ही, रिवर्स में भी तो सेम यही पैटर्न फॉलो करेगा। अब देखो 120 का 120 जो कि पाँच का 5 फैक्टोरियल की वैल्यू है, उससे हमें 4 फैक्टोरियल की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो हम क्या करेंगे, इसको 5 से डिवाइड कर देंगे तो 24 आ जाएगा। ऐसे ही 24 को 4 से डिवाइड करेंगे 6 आ जाएगा, 6 को 3 से डिवाइड करेंगे 2 आ जाएगा, 2 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 1 आ जाएगा। अब इसके बाद क्या, इसके बाद भी तो सेम ही प्रोसेस फॉलो करेगा। इसके बाद क्या होगा, अब इसके बाद हम जीरो जब फैक्टोरियल की वैल्यू निकालेंगे तो इसको एक से डिवाइड करेंगे। देखो इस इधर दो से डिवाइड किया था तो एक आता, अब इसके बाद एक का नंबर आया ना, अब एक को एक से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा वन। वही हमारे zero factorial की वैल्यू होगी। इसीलिए मैं पहले भी बता रहा था कि mathematics is all about patterns. तो इसने इस पैटर्न को फॉलो किया, रिवर्स में भी इसी पैटर्न को फॉलो करेगा, तो इसी वजह से zero factorial वन के इक्वल होता है। तो मैं एक, एक, एक अलग से एक एग्जाम्पल लेकर और आपको बता देता हूँ। देखिए अगर हमसे कोई पूछ ले कि ए की पावर जीरो कितना होता है, तो हम सबको पता है ए की पावर जीरो का मतलब होता है वन, ठीक है। और हमसे पूछ ले ए की पावर वन का कितना मतलब होता है, ए की पावर वन का मतलब होता है ए। तो चलो एक नंबर लेते हैं, दो की पावर जीरो, दो की पावर जीरो का मतलब है वन, दो की पावर एक का मतलब है दो। अब ऐसा क्यों, किसी की पावर जीरो करने पर वन क्यों आया? तो इधर भी जो पैटर्न फॉलो कर रहा है उसको हम देखने की, समझने की कोशिश करेंगे। देखो दो की पावर दो में लिखता हूँ तो हो गया चार, दो की पावर अगर मैं तीन लिखता हूँ तो हो गया आठ, दो की पावर चार लिखता हूँ तो हो गया सिक्सटीन, ठीक है। अब देखो इधर क्या प्रो-, प्रोसेस जो पैटर्न फॉलो कर रहा है वो क्या है। देखो अगर हमें जितनी हम पावर बढ़ाते जा रहे हैं उतने हम इधर भी दो से मल्टीप्लाई करते जा रहे हैं। देखो मल्टीप्लाई बाय टू, इधर multiply by two, multiply by two और मल्टीप्लाई बाय टू। तो हम जैसे रिवर्स ऑर्डर जब फॉलो करेंगे, जब उल्टा चलेंगे तब भी तो सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे। इससे हमें दो की पावर चार से हमें दो की पावर तीन की वैल्यू फाइंड आउट करनी होगी। तो क्या करेंगे, दो से डिवाइड करेंगे, फिर दो से डिवाइड करेंगे, फिर दो से डिवाइड करेंगे। अब पहुंच गई यहाँ, अब दो की पावर वन तो आ गई, अब इसके बाद तो जीरो ही आता है वन के बाद, वन से छोटा। तो इधर क्या करेंगे, दो की पावर दो को दो से डिवाइड करेंगे तो एक आ गया। तो इसी तरीके से दो की पावर जीरो एक आ गई। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि zero factorial वन क्यों होता है। साथ साथ मैंने ये भी बता दिया किसी भी नंबर की पावर अगर जीरो होती है तो वो भी वन क्यों होता है। तो ये सारा mathematics का पैटर्न का जादू है। तो इसी तरीके से मैं मिलता रहूँगा आपसे एक बहुत ही नए और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के साथ। अब मैं लेता हूँ विदा, गुड बाय, जय हिंद।